ऑलराइट एवरीवन, सो अब बनाते हैं एक एंड पॉइंट जिस पे जिसको अपन हिट करें एंड अपने को रेस्टोरेंट का रिजर्वेशन हो जाए। ऑफकोर्स क्योंकि अपने को एक एपीआई बनानी है तो अपने को जैसे अपन पहले एपीआई बना रहे बनाते आ रहे थे कुछ उसी तरह से अपन एपीआई बनाएंगे, पर इस बार कुछ न्यू कॉन्सेप्ट भी पढ़ेंगे और साथ साथ कुछ नया भी सीखेंगे। मैं इस पूरे reservation system को सभी स्टेप्स को एक एक वीडियो में डिवाइड करूंगा ताकि आप एक एक चीज़ को अच्छे से समझ पाएँ, देख पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट वीडियो से एंड अपनी एपीआई एंड पॉइंट को क्रिएट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आता हूँ विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर एंड यहाँ मैं ओपन करता हूँ अपना वही एपीआई फोल्डर जो अपन ने पहले बनाया था। तो एस आर सी डायरेक्टरी के अंदर, ऐप डायरेक्टरी के अंदर मेरे पास एपीआई फोल्डर है जिसके अंदर मेरे पास सभी एपीआई एंड पॉइंट्स स्टोर हैं। तो यहाँ पर जिस तरह का यूआरएल मैं इस बार चाहता हूँ वो कुछ ऐसा होगा कि यहाँ पर सबसे पहले मैं एपीआई करूँ, स्लैश एपीआई स्लैश रेस्टोरेंट मैं यहाँ पे करूँ एंड रेस्टोरेंट के बाद मैं यहाँ पे दूंगा स्लग, जो भी रेस्टोरेंट का स्लग है तो मैं यहाँ पे पास दे देता हूँ slug and something like that. And then यहाँ पर मेरे पास होगा कुछ क्वेरी पैरामीटर्स लाइक क्या डेट है, क्या टाइम है, एटसेट्रा, कितने लोग आ रहे हैं, बाकी सारी चीज़ें। ओवरऑल इस रेस्टोरेंट को बुक करने के लिए जिस इन्फॉर्मेशन को मुझे यहाँ पे पास करना है वो एक तो रेस्टोरेंट का स्लग है कि किस रेस्टोरेंट को मैं बुक कर रहा हूँ, कितने लोग आ रहे हैं, क्या किस डेट पे आ रहे हैं और किस टाइम पे आ रहे हैं। ये इन्फॉर्मेशन मुझे चाहिए। उस सारे इन्फॉर्मेशन को एपीआई पे मैं हिट करूंगा तभी जाके एपीआई मुझे रिस्पॉन्स दे पाएगी। तो मैं इस बार किसी पोस्ट रिक्वेस्ट का यूज़ नहीं करूंगा। पोस्ट रिक्वेस्ट में मैं चाहूँ तो ये सारी चीज़ें जावास्क्रिप्ट से फिल करके दे सकता हूँ, लेकिन मैं इस बार करूँगा GET request का यूज़। एंड यहाँ पर मैं स्लग को कुछ इस तरह से डिजाइन करूंगा ताकि मैं सारा डेटा स्लग से निकाल सकूँ। तो सिंपल सा होगा, अपन रेस्टोरेंट फोल्डर के अंदर एक डायनामिक फोल्डर बनाएंगे और उसके अंदर राउट डॉट टी एस रखेंगे और साथ ही साथ में search parameters को भी एक्सेस कर लेंगे। चलिए मैं दिखाता हूँ ये कैसे कर सकते हैं। तो मैं इसे यहाँ से रेस्टोरेंट को कट कर लेता हूँ, इसे कट करता हूँ, इसे भी कट करता हूँ। एंड अब एपीआई फोल्डर के अंदर मैं एक और फोल्डर बनाऊंगा जिसका नाम होगा रेस्टोरेंट। तो मैं क्रिएट करता हूँ एक नया फोल्डर एपीआई के अंदर। तो मैं यहाँ पे क्लिक किया न्यू फोल्डर, रेस्टोरेंट मैंने उसका नाम दिया। अब अपने पास दो फोल्डर हैं, one for authentication, one for restaurant. तो इस बार रेस्टोरेंट के अंदर मैं एक और फोल्डर बनाऊंगा। तो मैं करता हूँ न्यू फोल्डर एंड इस फोल्डर को मैं डायनामिक रखूंगा स्लग के नाम से। तो यहाँ से जो भी रेस्टोरेंट का स्लग होगा वो मुझे मिल जाएगा। तो या अपन एपीआई के अंदर भी डायनामिक फोल्डर्स बना सकते हैं। एंड इसके अंदर अब मैं एक न्यू बनाऊंगा route dot T S file, route dot T S, जिससे मैं एपीआई हैंडलिंग कर सकता हूँ। एंड ये अपने पास वो फाइल आ गई सिंपल सी। सिंपल सा मैं यहाँ पे एक गेट फंक्शन को एक्सपोर्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक सिंपल से फंक्शन को एक्सपोर्ट कर दिया, इसका नाम है गेट। एंड यहाँ पे मैं रिक्वेस्ट को ले रहा हूँ, रिक्वेस्ट को ही रिटर्न कर दूंगा। अभी के लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे करता हूँ रिटर्न एंड मैं यहाँ पर ऑफकोर्स Next रिस्पॉन्स का यूज करूंगा। तो मैं कहता हूँ Next रिस्पॉन्स, रेस्पॉन्स जो कि इंपोर्ट हो जाएगा Next सर्वर से। एंड यहाँ से मैं डॉट जेसन का यूज़ करूंगा ताकि मैं एक जेसन सेंड कर सकूँ, जिसके अंदर मैं करूँगा यहाँ पे मैसेज। इसको मैं कर देता हूँ करेंटली एक स्ट्रिंग जिसका नाम रखूंगा ओके। एंड यहाँ पर एक और वैल्यू पास कर देता हूँ, वो होगी अपने पास स्टेटस एंड जिसको मैं करेंटली 200 कर देता हूँ। Here we go. इसे मैं फॉर्मेट कर लेता हूँ सिंपल सा। एंड यहाँ पर अपनी एक एपीआई एंड पॉइंट क्रिएट हो गई। इसे मैं सेव करता हूँ और मैं आपको लेके चलता हूँ ब्राउजर में, इसकी चेकिंग करते हैं। अब ब्राउजर के अंदर मैं क्या करूंगा, यहाँ पे जो स्लग मेरा है रेस्टोरेंट का, इसे कॉपी करता हूँ, न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ एंड इसे ऐसे कैसे पेस्ट कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, रेस्टोरेंट से पहले एपीआई लगा दूंगा क्योंकि कुछ उसी तरह का राउट मैंने डिजाइन किया है। तो यहाँ पे मैं करूंगा local host three thousand slash API slash restaurant और फिर रेस्टोरेंट का स्लग। मैं जैसे इस यूआरएल को हिट करूंगा देखिए क्या रिस्पॉन्स आता है। मेरे पास आया मैसेज ओके। मैं इसे थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको दिखा सकूँ। तो here we go, अपने पास यहाँ पे आ रहा है मैसेज ओके, दैट मीन्स ये एपीआई राउट अपना यहाँ पे वर्क कर रहा है।
अब मुझे यहाँ क्या करना है, जो भी स्लग यूजर ने प्रोवाइड किया है उसे एक्सट्रैक्ट करना है और साथ ही साथ यहाँ पे मुझे क्वेश्चन पैरामीटर के साथ साथ उस डेटा को भी भेजना है जो मैं चाहता हूँ सेंड करना। एंड यहाँ पे मैं किस डेटा को सेंड करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ ओप्स, तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ से मैं पार्टी साइज में जितने पीपल्स हैं उन्हें भी सेंड करूँ, जो डेट है और जो टाइम है इन तीन पैरामीटर्स को एज अ search पैरामीटर यहाँ पे सेंड करूँ। search पैरामीटर के लिए वही मुझे क्वेश्चन मार्क सिंटेक्स यूज करना है, तो मैं इसे यहाँ से कॉपी करता हूँ एंड यहाँ आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर मेरे पास slash A P I slash restaurant, restaurant का स्लग। अब मैं क्वेश्चन मार्क के साथ साथ उस सभी डेटा को पास कर सकता हूँ। लाइक पहले मैं पास करूँगा यहाँ पे डेट एंड मैं यहाँ पे डेट पास कर दिया, डेट इज इक्वल्स टू मैं कर देता हूँ जस्ट फॉर now डमीली 23 एंड यहाँ पे एंड टाइम, एंड टाइम को मैं इक्वल्स टू कर सकता हूँ 7:30। ऑलराइट, ये जस्ट एक डमी एग्जाम्पल है। एंड मैं एक और करता हूँ एंड पार्टी साइज यहाँ पर मेरे पास होने वाला है 8 पीपल्स का। तो कुछ इस तरह की एपीआई मैं इस बार हिट करूंगा और मैं चाहता हूँ ये जो डेटा मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया इसे मैं एक्सट्रैक्ट कर लूँ राउट के अंदर। ये मैं कैसे कर सकता हूँ, चलिए वो देखते हैं। मैंने आपको बताया था कि जो अपनी page dot T S X file होती है या फिर layout dot T S X file होती है उसको बाय डिफॉल्ट Next.js कुछ प्रॉप्स प्रोवाइड करता है जिसकी हेल्प से अपन स्लग ले सकते हैं। कुछ उसी तरह से Next.js के इन फंक्शंस को भी Next.js को डिफॉल्ट प्रॉप्स प्रोवाइड करता है जिसकी हेल्प से अपन पैरामीटर्स को एक्सेस कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक और कॉमा लगा के उनको भी एक्सेप्ट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर डिस्ट्रक्चर की हेल्प से पैराम्स को लूंगा, तो मैं बता देता हूँ पैरामीटर्स जितने मेरे पास आते हैं उसका टाइप भी मैं यहीं पे डिफाइन कर देता हूँ। तो मेरे पास जो पैराम्स होने वाले हैं वो एक ऑब्जेक्ट होगा जिसके अंदर स्लग होगा और वो एक स्ट्रिंग होगा। ऑलराइट, इसे मैं कर लेता हूँ फॉर्मेट एंड here we go. अब यहाँ पर मैं पैरामीटर्स को एक्सेस कर सकता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं क्या करूँगा, इस पैराम्स को ऐसे कॉपी करूँगा एंड यहाँ कर देता हूँ, मेरे पास हो जाएगा कॉन्स्ट स्लग, तो ये हो जाएगा slug is equals to params dot slug. तो अब जो भी स्लग होगा वो स्लग के अंदर आके सेव हो जाएगा। मैसेज के अंदर इस बार मैं ओके ना डाल के स्लग को डालता हूँ, देखते क्या मैसेज अपने को देखने को मिलता है। इसे मैं यहाँ से सेव करता हूँ। सेव करने के बाद चलते हैं ब्राउजर के अंदर एपीआई को चेक करके आते हैं। मैं यहाँ आया एंड यूआरएल के अंदर अगेन एपीआई स्लैश रेस्टोरेंट इसको हिट किया एंड यहाँ पर देखिए मैसेज के अंदर अपने को वही स्लग देखने को मिला है जो अपने यहाँ पास किया था। तो कुछ इस तरह से अपन यहाँ पे स्लग को एक्सेस कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे क्वेरी पैरामीटर्स डालता हूँ एंड उसको अपन एक्सेस करते हैं। अब मुझे यहाँ पे वो क्वेरी पैरामीटर्स चाहिए जो इस एपीआई पे हिट करने के बाद मिलेंगे। देखिए जो रिक्वेस्ट नाम का जो टाइप मैंने यहाँ पे इसे दिया है ये बाय डिफॉल्ट टाइपस्क्रिप्ट का टाइप है जो कि बताता है कि ये जो रिक्वेस्ट है ये एक एच टी टी पी रिक्वेस्ट है। लेकिन Next.js का खुद का एक टाइप है, जैसे Next रिस्पॉन्स है वैसा ही एक टाइप Next.js का है खुद का Next रिक्वेस्ट। उसके अंदर हमको कुछ ऐसे फंक्शंस देखने को मिलते हैं जो स्पेशली Next.js के लिए बने हैं। तो मैं यहाँ क्या करूंगा, इसको टाइप कर दूंगा Next N E X T और इसका कर दूंगा रिक्वेस्ट। तो अब ये कन्वर्ट हो जाएगा Next रिक्वेस्ट के अंदर। ठीक है, अब इसके अंदर मैं उन सभी फंक्शंस को एक्सेस कर सकता हूँ जो Next.js प्रोवाइड करता है। तो मैं क्या करूंगा, इसके अंदर एक फंक्शन है, तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा कि करके दिखाता हूँ आपको। लाइक यहाँ से मैं रिक्वेस्ट को कॉपी करता हूँ और मैसेज के अंदर स्लग ना पेस्ट करके इस बार मैं रिक्वेस्ट के अंदर से Next यूआरएल को लूंगा। Next यूआरएल के अंदर से मेरा मतलब है वो यूआरएल जो एपीआई का है, लाइक करंटली एपीआई का जो यूआरएल है।
वो यहाँ पर है कुछ ऐसा। अगेन मैं इसे रिलोड किया तो यहाँ पर आप देखेंगे एपीआई रेस्टोरेंट स्लैश यहाँ पे अपना स्लग है। तो Next यूआरएल से मेरा मतलब है ये पूरा यूआरएल। ऑलराइट, सो यहाँ पे Next यूआरएल के ऊपर मैं कई फंक्शंस लगा सकता हूँ, जिसमें मेरे पास एक फंक्शन देखने को मिलता है search parameters का, सर्च पैराम्स। इसके अंदर सारे पैरामीटर्स आ जाते हैं। तो अगर किसी मुझे पर्टिकुलर एक पैरामीटर को ग्रैब करना है तो मैं गेट फंक्शन का यूज़ करूंगा एंड गेट फंक्शन के अंदर मुझे बस वो की पास करनी है। तो करेंटली मैं पास कर देता हूँ ओके। ऑलराइट, इसे मैं यहाँ से सेव करता हूँ। सेव करने के बाद इस पेज को अगेन रीलोड करता हूँ। अपने को देखने को बनेगा नल, क्योंकि अभी अपन, अपन ने कोई भी ऐसा search parameter पास नहीं किया है। लेकिन मैं क्वेश्चन मार्क लगा के यहाँ पे करता हूँ ओके इज इक्वल्स टू अचू। जैसे मैं एंटर हिट करूंगा यहाँ पे देखिए जो भी पैरामीटर्स मैंने यहाँ पास किया था वो अपने को यहाँ देखने को मिल गया। Here we go. अब अपने को बस इसे ग्रैब करना है। तो मैं यहाँ पर आता हूँ एंड एक एक करके ग्रैब करना स्टार्ट कर देता हूँ। तो इसे मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से एंड अब मैं एक एक वेरिएबल को बनाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल अपने पास होगी पार्टी साइज कि कितने लोग आ रहे हैं, पार्टी साइज। इसको मैं टाइप डिफाइन कर देता हूँ एक स्ट्रिंग का एंड इसे मैं इज इक्वल्स टू कर देता हूँ इज इक्वल्स टू रिक्वेस्ट और यहाँ से मैं लूंगा एक पार्टी साइज नाम के की को। अब अपने सामने एक इशू करना स्टार्ट कर देगा कि ये, क्योंकि ये जो चीज़ है ये नल और स्ट्रिंग दोनों रिटर्न कर सकती है। अभी इसने अपने सामने किया भी था, जब ओके नहीं था तो नल रिटर्न किया और ओके था तो एक स्ट्रिंग रिटर्न करी। तो मैं क्या करूंगा, इसे यहाँ से कट करके जो भी टाइप अपने को मिलेगा उसे एज अ स्ट्रिंग सेव कर लूंगा, एज स्ट्रिंग। सो अब इसका टाइप कन्वर्ट होके स्ट्रिंग के अंदर आ जाएगा। कुछ इस तरह से मैंने पार्टी साइज को ले लिया। कुछ इसी तरह से मैं इसे कॉपी करता हूँ एंड कॉपी करके मैं टाइम और डेट को भी ले लेता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मुझे चाहिए यहाँ पे बुकिंग टाइम, जिसको मैं कर देता हूँ यहाँ पे टाइम, टाइम एंड ऐसे मुझे चाहिए बुकिंग डेट, तो मैं ऐसे कर देता हूँ बुकिंग डेट और ये अपने इक्वल्स टू होगी डेट के। अब search parameters के अंदर जब मैं ये वैल्यू डालूंगा तो वो आके सेव हो जाएगी अपने इसके अंदर। एंड मैसेज के अंदर करेंटली मैं यहाँ से इस ऑब्जेक्ट को हटाता हूँ और एक और न्यू ऑब्जेक्ट डालता हूँ। न्यू ऑब्जेक्ट के अंदर मेरे पास ये सारी चीज़ें होंगी like slug, party size, booking date और बुकिंग टाइम। Here we go. अभी सारा ऑब्जेक्ट वहाँ पे कन्वर्ट होकर रिटर्न हो जाएगा। इसे मैं यहाँ से सेव करता हूँ। अब अपन सीधे चलते हैं ब्राउजर के अंदर। यहाँ पर मैं सारे पैरामीटर्स को पास करने वाला हूँ। मैं एक search parameter स्ट्रिंग रेडी कर लेता हूँ, बट चलिए मैं search parameters को रेडी करके दिखाता हूँ। तो मैं एक कमेंट के अंदर इस यूआरएल को डाल देता हूँ एंड नाउ यहाँ पर मैं कुछ पैरामीटर्स डालूंगा। तो यहाँ पे मुझे क्वेश्चन मार्क एंड सबसे पहले मुझे डालना है पार्टी साइज, तो मैं इसे यहाँ से कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। इसको इज इक्वल्स टू कर दूंगा करेंटली फोर्टीन के कि थर्टीन पीपल्स अपने पास यहाँ पे आने वाले हैं। देन मैं एंड का यूज़ करूंगा एंड इस बार मैं डालूंगा टाइम, तो मैं टाइम को कॉपी करता हूँ एंड यहाँ पे टाइम को पेस्ट करके इसकी वैल्यू असाइन कर देता हूँ। तो मैं टाइम इज इक्वल्स टू कर देता हूँ एक डमी टाइम की, तो मैंने यहाँ पे टाइम पेस्ट कर दिया एंड यहाँ पर मैं डेट ले लेता हूँ, इस डेट को ग्रैब करता हूँ, यहाँ पेस्ट करता हूँ एंड डेट में डालता हूँ zero eight zero one two thousand five. Here we go. अब इस यूआरएल को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, हिट करके देखते हैं क्या रिस्पॉन्स अपने को मिलता है। इसे मैंने यहाँ से कॉपी किया एंड अपन आते हैं ब्राउजर के अंदर।
यहाँ मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ एंड अगेन डिस्प्ले थोड़ी बड़ी कर लेता हूँ ताकि चीज़ें दिखें एंड मैं इसको करता हूँ हिट। मैं जैसे इसको हिट करूँगा देखिए मैसेज के अंदर आपको क्या रिस्पॉन्स मिलता है कि वो सारा रिस्पॉन्स अपने को यहाँ पे एज इट इज देखने को मिल गया। जो भी स्लग मैंने दिया था, जो भी पार्टी का टाइम मैंने दिया, जो भी टाइमिंग मैंने डिफाइन करी या फिर जो भी बुकिंग डेट मैंने डिफाइन करी। डेट के अंदर अपने को नल देखने को मिला जस्ट बिकॉज मैंने यहाँ पे इज इक्वल्स टू नहीं लगाया, इज इक्वल्स टू मैं लगाता हूँ, अब हिट करता हूँ, देन देखिए अपने को यहाँ पे डेट भी मिल गई। तो आज की वीडियो में जाना किस तरह से search parameters ले सकते हैं। अब अपन इसको बिल्ड करते हैं, इस डेटा को अपन लेते हैं एंड फेच करते हैं डेटाबेस के अंदर।